हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज की हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दो चीज़ों के बारे में। फर्स्ट फेज़ में हम बात करेंगे यहाँ पर जो ओवरऑल अपडेट्स निकल कर आ रही हैं, जिसका इम्पैक्ट कल के मार्केट पर पड़ने वाला है, और अभी तक की जितनी अपडेट निकल कर आई हैं उनसे लग रहा है कि मार्केट कल काफ़ी बड़ी क्रैश दिखा सकता है। और सेकंड पार्ट में हम बात करेंगे yes bank के बारे में। yes bank के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है और वो अपडेट ऐसी है जिससे हो सकता है कल के दिन yes bank में एक तेज़ी का माहौल बन जाए। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिए सो that सारी चीज़ें जो हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा so that timely notifications videos की मिलती रहे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, आपके सामने मैंने चीज़ें रख दी हैं। शेयर मार्केट आउटलुक, क्या ईरान इजराइल के संघर्ष से शेयर बाजार में मचेगा कोहराम? देखो, आप सभी को पता होगा जब भी ग्लोबली कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड होती हैं, लेकिन जब वो होनी स्टार्ट हो जाती हैं तो फिर उसका इम्पैक्ट केवल एक दो कंट्री पर नहीं बल्कि ओवरऑल वर्ल्ड पर पड़ता है। क्योंकि अगर आप देखते हो तो इन कंट्रीज़ पर जो डिपेंडेंसी होती है वो कुछ ना कुछ तो ज़रूर होती है। तो जब ऐसी वर्ल्ड वॉर जैसी सिचुएशन या फिर जो वॉर जैसी सिचुएशन जब बनती है तो ओवरऑल स्टॉक मार्केट में गिरावट आती है। तो इसी वजह से चांसेस हैं कि कल के दिन आपको इंडियन स्टॉक मार्केट भी गिरावट दिखाते हुए नज़र आ जाए। आगे आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि अगर जंग छिड़ गई तो जो कच्चे तेल की प्राइसेस हैं वो और ज़्यादा महँगी हो जाएगी। सौ डॉलर प्रति बैरल के पार जा सकती हैं कीमतें। और अगर आप यहाँ पर देखते हो ऐसा हो गया तो क्रूड ऑयल जो कि एक आप यहाँ पे बोलते हो एक फैक्टर है शेयर के प्राइसेस को या फिर ओवरऑल स्टॉक मार्केट को चलाने में भी, तो अगर क्रूड ऑयल जितना महँगा होगा उतना नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो यहाँ पर पड़ेगा। और वही अभी तक के जिस अकॉर्डिंग चीज़ें हो रही हैं इसराइल और ईरान में, क्योंकि वहाँ से अगर आप देखो अटैक ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। अब ये आगे कितनी ज़्यादा देर तक चलेगा या फिर कहाँ तक जाएगा वो अभी किसी को नहीं पता है, लेकिन अटैक ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। तो उस वजह से भी अगर आप चीज़ें देखोगे तो वो बहुत ज़्यादा पैनिक में डाल सकती है। अब जैसे क्रूड ऑयल की बात करी, वहीं अगर आप देखोगे तो इन इसकी वजह से जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज, अब शायद इसको यही बोलते होंगे, ट्रेड रूट है, उसमें अगर आप देखते हो तो रुकावट आ सकती है। अब रुकावट आएगी तो ट्रेड की जो चीज़ें हैं जो आती जाती हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होती है, वहाँ पर दिक्कतें होंगी। इससे ऐसे ही नहीं है कि केवल एक दो कंट्रीज़ पर इम्पैक्ट पड़े, इस पर ओवरऑल इम्पैक्ट पड़ता है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि ग्लोबली इम्पैक्ट पड़ता है तो वो भी यहाँ पर दिक्कतें आ जाएंगी। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर है कि जो व्यापार मार्ग है और बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पर दिक्कतें क्रिएट हो जाएंगी।
और जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो फिर एक चीज़ होती है, वो होती है पैनिक सेलिंग। पैनिक सेलिंग कौन करता है ये आप सभी को पता है, कमेंट में ज़रूर बताइए। म्यूचुअल फंड्स, DIIs, FIIs या फिर रिटेल इन्वेस्टर्स। कमेंट में अपने ओपिनियन जरूर बताइए कि जो पैनिक सेलिंग है ऐसी सिचुएशन में सबसे ज़्यादा कौन करता है। अब जैसे मैंने आपको बताया कि ऑलरेडी जो है वो अटैक स्टार्ट हो चुका है। इसराइल को कौन सपोर्ट कर रहा है? यूएस। यूएस इसराइल को सपोर्ट कर रहा है, सो that यहाँ पर जितने भी ईरान की तरफ से अटैक हुए हैं उनको आ, रोका जाए या फिर उन पर काउंटर अटैक किया जाए। तो ये एक बड़ी हेल्प मिल रही है। और जो एक चीज़ हम लोग यहाँ पर मिस कर गए वो ये है कि जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो जो ट्रैवलिंग है उसमें सबसे बड़ी इशू आती है। और बहुत सारी कंट्रीज़ तो ऐसा होता है जिनका जो ओवरऑल है वो ट्रैवलिंग का ही मतलब जो टूरिज़्म है उससे ही अच्छा खासा रेवेन्यू आता है। तो अगर वहाँ भी चीज़ें इम्पैक्ट होंगी तो वो एक रेवेन्यू क्रिएशन में भी दिक्कत क्रिएट कर देगा। ठीक है, तो ये सारी बात हो गई अभी तक की अपडेट की, जो भी निकल के आएगी फिर मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, सो that आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। अब हम बात करते हैं yes bank के बारे में। yes bank के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। हेडलाइन आपने पढ़ी होगी तो ये तो बिल्कुल अचानक से मतलब ऐसे गेम पलट जाना ऐसा समझ सकते हो। विदेशी हो जाएगा yes bank, जापानी निवेशक बना रहे हैं यह प्लान। अब यहाँ पर एक चीज़ देख पा रहे होगे कि मैंने आपको कुछ दिनों पहले एक न्यूज़ बताई थी जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया था कि जो yes bank है वो सर्च कर रहा है अपने प्रमोटर्स को, और प्रमोटर्स को केवल इंडिया में नहीं बाकी ऑल ओवर the world में या फिर कुछ स्पेसिफिक कंट्रीज़ की कंपनीज़ हैं या फिर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनसे भी बातचीत चल रही है, जिसमें जापान का भी नेम था। और अब जो बात निकल के आ रही है वो ये है कि जापान की कुछ कंपनीज़ हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं yes bank की शेयर होल्डिंग खरीदने में। जापान की अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो एम यू एफ जी और एस एम बी सी दो कंपनी हैं जो कि एक yes bank में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं कि वो स्टेक खरीद सकते हैं। और यहाँ से अभी एक चीज़ और है कि ना केवल जापान की बल्कि मिडिल ईस्टर्न कंपनीज़ भी हैं जो कि और ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। और यहाँ से एक चीज़ का पता तो चल गया कि हाँ yes bank की पोजीशन अभी ऐसी है कि इसमें कोई भी डिसइंटरेस्टेड नहीं है, हर कोई रिटेल इन्वेस्टर से लेके mutual funds, D I Is, F I Is और अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि प्रमोटर्स की तलाश में भी रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मिल रहा है। अब जब ये सारी बातें निकल कर आ रही हैं तो जब ये सारी चीज़ें होंगी तो इस पर आर बी आई का अप्रूवल भी चाहिए होगा। अब आरबीआई का अप्रूवल तब होगा जब यहाँ से पहले ये कंपनी फाइनलाइज होगी कि कौन स्टेक इसमें खरीद सकता है।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब यहाँ पर प्रमोटर्स की बात निकल कर आ रही है तो मेरे ख्याल से तो जो कल के दिन इम्पैक्ट है वो पॉजिटिव पड़ सकता है yes bank के शेयर प्राइस पर। ओवरऑल आप यहाँ पर इसकी हिस्सेदारी जो है उसकी वैल्यू देख पा रहे होगे लगभग पैंतीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा है। इक्यावन परसेंट की हिस्सेदारी ही खरीदी जाएगी तभी इसमें प्रमोटर्स बनेंगे और उसकी जो हिस्सेदारी की वैल्यू है वो पैंतीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देखते हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, जिससे आपको पता चलता है कि जो ओवरऑल yes bank की पोजीशन है वो अचानक से बिल्कुल चेंज हो सकती है। और जो शेयर आपको यहाँ पर 24-25 की रेंज में ट्रेड कर रहा है, हो सकता है वो अपने पुराने लेवल से भी ज़्यादा निकल जाए एक बार ये सारे प्रोसीजर कंप्लीट हो जाते हैं तो। और अभी हो सकता है लोगों को मजाक लग रहा हो, लेकिन जब चीज़ें होती हैं तो अचानक से बहुत ही जल्दी होती हैं, फिर आपको टाइम नहीं मिलता है। मैं आपको यहाँ पर ये कोई भी सलाह नहीं दे रहा हूँ कि आप इसमें बाइंग करें कि सेलिंग करें। मैं आपको बस ये जो अपडेट्स निकल कर आई हैं इसका इम्पैक्ट क्या कुछ हो सकता है वो बता रहा हूँ। बाकी डिसीज़न आपका है टोटली कि yes bank में आपको क्या करना है, क्योंकि काफ़ी टाइम से आप लोग भी इसमें इन्वेस्टेड हो, तो पूरी तरीके से डिसीज़न आप ही का है कि आपको इसमें और ज़्यादा बाइंग करनी है या फिर पूरी तरीके से सेलिंग कर देनी है या फिर कोई बड़े डिसीजन के लिए अभी होल्ड करना है। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।
जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।